Hello Friends, आज का हमारा टॉपिक है, CSS के अंदर next practice question को हम solve करने वाले हैं, जो selector पर वेस है, जितने भी selector अभी तक हमने पड़े हैं, उसी में से एक selector का use करके हम इस practice question को solve करने वाले हैं question क्या है हमारा write CSS statement to implement the following, मुझे करना क्या है, जो यहाँ पर statement दी गई है, इसको use करके, जो हमारे पास statement है HTML का, उसके उपर मुझे CSS को implement करना है तो यहाँ पर यह question क्या है हमारा, set the color paragraphs inside use with id, this id to orange, मुझे करना क्या है, मुझे color set करना है किस color को, orange color को paragraph में जो due के अंदर है और due की id क्या है हमारी this id, तो कुछ इस प्रकार से जो हमारा HTML का code है, वो लिखा जाएगा, due रहेगा, जिसकी id क्या है हमारी, यहाँ पर id attribute, इसकी id क्या दी गई है, id जो है, वो किस name की है, this id है, इस id को मुझे लिखना है, उसके बाद due के अंदर हमने एक paragraph को create किया हुआ है paragraph, जो कुछ paragraph होगा, उसका color मुझे क्या यहाँ पर करना है, माल लेते हैं कि paragraph मेरा है, this is a paragraph, कुछ इस प्रकार से हमारा paragraph है, और इसका जो color set करना है मुझे, वो orange color set करना है, जो की due के अंदर create किया गया है, और यहाँ पर, जो due की id दी गई है, उसके base पर मुझे, जो यहाँ paragraph दिया गया है, इसके color को set करना है, तो इसको किस प्रकार से करते हैं, सबसे पहले हम क्या करते हैं, html code को लिख लेते हैं, उसके बाद इस पर color को implement करते हैं, सबसे पहले हम अपने यहाँ पर, जो हमारी html की file है, इसके अंदर हम html code को लिखने वाले है, सबसे पहले हमा एक paragraph create करना है, paragraph क्या है हमारा, this is a paragraph, मैं कुछ भी name दे सकती हूँ यहाँ पर, paragraph मैंने दे दिया, यह हमारा क्या है paragraph है, और इसको हम सेब करते हैं, सेब करने के बाद अपने page को हम यहाँ पर refresh करने वाले page को जैसे ही मैंने refresh किया, यहाँ पर हमारा paragraph आ चुका है, अब इस paragraph की ID इसी ID के वेस्ट पर मुझे क्या करना है, जो हमारा यहाँ पर paragraph दिया गया है, इसका color मुझे orange set करना है, तो यहाँ पर हम style एड करने वाले हैं, style में क्या एड करेंगे, सबसे पहले तो first way होता है कि हम ID selector को use करके क्या कर सकते हैं, इस पर color को implement कर सकते हैं, तो ID selector मेरा क्या ह सबसे पहले, has, ID को select करने के लिए, उसके बाद ID name हमने क्या दिया है, this ID, this ID लिखेंगे, उसके बाद हम क्या करेंगे, paragraph पर, यानि कि जो हमारा एक प्रकार से मैंने due की ID को लिया, यानि कि due को select किया, उसके अंदर हमारा कौन सा है, यहाँ पर element है, paragraph है, और इस paragraph का color मुझे क क्या set करना है, यहाँ से जो color set करना है, color property को use करेंगे, इसकी value मुझे रखनी है, orange, orange color को मुझे set करना है, तो यहाँ से मैंने orange दे दिया, और इसको मैंने save किया, save करने के बाद page को हम करने वाले refresh, तो यहाँ से आप देख सकते हैं, जो हमारी heading थी, उसका color क्या हो चुका है, और एंज हो चुका, यह first way होता है, second way क्या होता है, second way हम इसको जो हमारा attribute selector होता है, उसकी help से भी हम इसको कर सकते हैं, select, उसकी help से हम किस प्रकार से select करते हैं, इसको भी हम करके देख लेते हैं, सबसे पहले सको हम comment out करते हैं, और यहाँ से हम page को refresh करने वाले हैं, तो अभी यहाँ पर हम attribute selector को use करने वाले हैं, जिसके लिए सबसे पहले मुझे क्या लिखना होता है, उस element को जिसके अंदर वो element लिखा गया है, यानि वो attribute है हमारा, तो do element के अंदर हमारा attribute है, उसके बाद attribute का name क्या है, id, उसके बाद इसका name id है, id equal, यहाँ पर id की value क्या है, उस value को भी मुझे देना है, id की value है, मेरी this id, यहाँ से इस value को भी मैंने यहाँ से दे दिया, उसके बाद मुझे किसको select करना है, यह जो id है, due element की जो id है, उसके बाद यहाँ से मैंने attribute selector को use किया, इस attribute को select करना है, उसके बाद जो paragraph हमारा आ रहा है, उस पर मुझे क्या करना है, प page को refresh किया तो यहां से आप देख सकते हैं attribute selector की help से भी मैं क्या कर सकती हूँ अपने paragraph पर किसी भी CSS को implement कर सकते हूँ यहां से अगर आपको कुछ और भी CSS apply करना तो आप कर सकते हैं जैसे इसका background color आप कर सकते हैं background color मैंने यहां से aqua दे दिया और इसको मैंने save किया save करने एक बाद मैंने इस page को refresh किया तो इसका background color भी change हो गया है इस प्रकार से आप font family भी इस पर set कर सकते हैं text decoration को भी implement कर सकते हैं इस प्रकार से different different property को आप क्या कर सकते हैं implement कर सकते हैं तो यह था आज का हमारा practice question इस question को सबसे पहले आपको क् खुझ से solve करना है उसके बाद आपको वीडियो को देखना है तो I hope दोस्तों ग्राज की information आपको अच्छी लगी हो तो please वीडियो को like करना चैनल को subscribe करना और दोस्तों के पास share करना